स्वागत है दोस्तों आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है नॉर्थ ईस्ट मेरे भाई बहन के लिए। अगर आप नॉर्थ ईस्ट से अप्लाई किए हैं या नॉर्थ ईस्ट से हैं तो ये वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखें। अब गेम चेंजर जो टॉपिक चल रहा था, मैंने सोचा मैं अपने हिसाब से गेम चेंजर के बारे में बताऊँ नॉर्थ ईस्ट में क्या गेम चेंजर होता है। गेम चेंजर नहीं, लाइफ चेंजर मैं कहूँगा, ठीक है दोस्तों। ठीक है, ये मैंने टाइटल देखा था चैनल्स में, तो मैंने सोचा मैं भी इस पर कुछ वीडियोस बना दूँ अपने हिसाब से, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, गेम चेंजर पता नहीं उन्होंने बाकी लोग ने बनाया, क्या बताया नहीं बताया मुझे कुछ पता नहीं। मैं अपने हिसाब से मेरे नॉर्थ ईस्ट भाई बहन के लिए कुछ बातें बताना चाहता हूँ। देखिए दोस्तों, फर्स्ट ऑफ ऑल आप प्रीलिम्स का एग्ज़ाम हो चुका है और आप प्रीलिम्स का रिज़ल्ट का वेट कर रहे हैं, तो याद रखना अगर वेट कर रहे हैं तो सबसे बड़ी बेवकूफ़ी है आपकी, क्योंकि एक बात आपका गेम चेंजर यहाँ पर क्या है, आपकी मेंस की प्रिपरेशन। अगर आप मेंस की प्रिपरेशन बिना सोचे समझे कर रहे हैं कि प्रीलिम्स का रिज़ल्ट आए या ना आए, क्लियर हो या ना हो, अगर कर रहे हैं तो याद रखना आप बहुत आगे हो। मतलब मेंस की प्रिपरेशन लेके चल रहे हो, अच्छा फ्लो में है आपका, तो आप बहुत आगे हो। भले ही प्रीलिम्स में आपका अटेम्प्ट जितना भी हो, भले ही चालीस अटेम्प्ट ना हो, अगर चालीस अटेम्प्ट ही हो या पचास अटेम्प्ट हो, फिर भी आप मेंस की तैयारी करें अगर नॉर्थ ईस्ट से हैं तो। मैंने ये बात बहुत बार बताई है आपको, बार बार बताता हूँ, क्योंकि ऐसे देख लेना, रिज़ल्ट आउट होगा तो आप खुद देख लेना। कोई कैंडिडेट का 55 में सिलेक्शन होता है, कोई कैंडिडेट का 75 अटैम्प्ट करके भी सिलेक्शन नहीं होगा, आप देख लेना ये बात मैं जो बता रहा हूँ। तो गेम चेंजर अभी आपका यही है कि आप मेंस की तैयारी डेडिकेशन से, फुल डेडिकेशन से करें, प्रीलिम्स के बारे में सोचना बंद कर दें। क्योंकि जैसे मैंने आपको एक एग्जांपल बताया था, लास्ट ईयर एक मेरे भाई थे, कैंडिडेट थे, 45 अटेम्प्ट किए थे अरुणाचल से और उनका क्लियर हो गया था, प्रीलिम्स हुआ था और एज वेल एज मेंस हुआ था। तो वो बहुत बड़ा एक एग्जाम्पल है। 45 अटेम्प्ट में उनका क्लियर हो जाता है और वो मोटिवेटेड हो के मेंस की तैयारी करते हैं और मेंस भी उनका क्लियर हो जाता है। तो इससे बड़ी बात क्या हो सकती है अगर 45 पे किसी का क्लियर हो रहा है तो। तो भले ही आप नॉर्थ ईस्ट के कोई भी स्टेट से है, असम, त्रिपुरा, मेघालय, मणिपुर, अरुणाचल, मिजोरम, नागालैंड, कहीं से भी है, तो मेरा यही रिक्वेस्ट है कि आप बस फोकस रखें अपनी मेंस की प्रिपरेशन पर, यही आपकी लाइफ चेंज कर देगी। और स्पेशली टॉपिक का बात करें तो जीके एक बहुत बड़ा गेम चेंजर होता है, जीके टॉपिक, ठीक है। तो करंट अफेयर्स आई होप आप थ्री फोर तो थ्री फोर मंथ्स का आप अच्छे से पढ़ रहे होंगे। थ्री फोर मंथ्स बहुत अच्छा से आपको आना होगा, क्योंकि पढ़ने को तो आप साल भर का भी पढ़ सकते हो, लेकिन लास्ट फोर मंथ्स भी पढ़ोगे तो मोर देन इनफ है अगर अच्छे से पढ़ रहे हो तो। तो दोस्तों यही कहना चाहता हूँ कि मैंने जो बताया आई होप आप समझ गए होंगे। और अगर पहले से वीडियोस देख रहे थे तो आपको ऑलरेडी पता होगा कि मैंने क्या कहा है टोटली और आपको करना क्या है। तो बस मेहनत करते रहिए, मंजिल आपके करीब होगी। तो दोस्तों फिर से एक बात कहना चाहता हूँ कि जियोगे शान से जब वो पल तुम्हारा होगा, जियोगे शान से जब वो पल तुम्हारा होगा, कभी कदमों में कल को ना देखना, इंतज़ार करना कल वो तुम्हारा होगा।